तो चलो दोस्तों हम पार्ट सी चालू करते हैं। इस पार्ट में हम लोग स्पीयर के ऊपर ज़्यादा फोकस करेंगे। I mean main solid here will be sphere. तो पहले स्पीयर के बारे में कुछ चीज़ें रिवाइज कर लेते हैं, स्पीयर, हेमिस्फीयर, इनके बारे में कुछ चीज़ें समझ लेते हैं। So sphere, as you know, it's like any tennis ball और फुटबॉल, दो that is called sphere, ठीक है। सो स्फेरिकल शेप होता है, ये स्पीयर है। स्पीयर के पास अपना एक रेडियस होता है, ठीक है। जैसे अभी मैंने यहाँ पे बोर्ड में बनाया तो सर्कल दिखता होगा, बट it's three D में it's a sphere, ठीक है। सो इस स्पीयर के पास अपना एक रेडियस होता है और अपनी जो इसकी कर्व्स, इसकी जो एरिया होती है, जो सरफेस एरिया होती है, ठीक है, ये पूरी सरफेस एरिया जो होती है वो कर्व होती है, ठीक है। हर जगह से जो बॉल होता है वो कर्व होता है, ठीक है। तो कोई इसके पास फ्लैट सरफेस एरिया नहीं होती है, ठीक है। सारी जो एरियाज होती है वो कर्व होती है। तो इसका जो सरफेस एरिया है जो कि कंप्लीटली कर्व होता है, तो इसकी, इसकी सरफेस एरिया को हम कर्व सरफेस एरिया नहीं बोलते, सिर्फ सरफेस एरिया ही बोलते हैं, ठीक है। और ये surface area is calculated using four pi r square. इस सरफेस एरिया का जो फॉर्मूला है वो फोर पाई आर स्क्वायर होता है सरफेस एरिया का। और इसका जो वॉल्यूम है, इस स्पीयर का जो वॉल्यूम है, it is given by four by three pi r cube, ठीक है, four by three pi r cube, ये आप ध्यान देंगे। तो देखा जाए स्पीयर एक सिंपलेस्ट, मतलब बहुत ज़्यादा सिंपलेस्ट सॉलिड है जिसमें एक ही डायमेंशन है, रेडियस। आपको याद होगा सिलेंडर में रेडियस और हाइट था, कोन में रेडियस, हाइट और स्लांट हाइट था, मेरे स्पीयर में सिर्फ रेडियस ही है। तो अगर आपको स्पीयर का रेडियस पता चल गया तो आप सरफेस एरिया बोलो, वॉल्यूम बोलो, निकाल लोगे, इजीली निकाल लोगे, ठीक है। अब इसी का अगर मैं आधा, ये तो स्पीयर है, अगर मैं हेमिस्फीयर की बात करूं तो हेमिस्फीयर लुक्स लाइक this, ठीक है। हेमिस्फीयर जो होता है वो इस तरह से दिखता है, इस तरह के कुछ हेमिस्फीयर होता है। सो, इसकी जो ये, ये एरिया होती है, ये हेमिस्फीयर की जो एरिया होती है, ये तो ऑब्वियसली जो स्पीयर की सरफेस एरिया है वही ये हेमिस्फीयर की आधी सरफेस एरिया है। तो हेमिस्फीयर के पास देखा जाए तो दो सरफेसेस होते हैं, एक ये होता है जिसको हम कर्व सरफेस कहते हैं, कर्व सरफेस एरिया, और एक ये होती है, ठीक है, ये जिसके ऊपर ये बैठा हुआ है, ये इसको अपन कहते हैं फ्लैट सरफेस एरिया, मतलब ये एक फ्लैट सरफेस है, ठीक है। सो ये सर्कुलर फॉर्म में है, तो इसकी एरिया का फॉर्मूला है पाई आर स्क्वायर. और ये जो कर्व सरफेस है, पूरे स्पीयर का जो कर्व सरफेस है वो फोर पाई आर स्क्वायर है, और ये आधा है तो इसकी एरिया होगी टू पाई आर स्क्वायर. तो इसीलिए पूरे हेमिस्फीयर की जो टोटल सरफेस एरिया होगी वो थ्री पाई आर स्क्वायर होगी। तो हेमिस्फीयर जो होता है उसका एक ऊपर का जो कर्व पार्ट होता है, ठीक है, that is two pi r square, right. और जो बेस है उसका, जो बेस है वो सर्कुलर है, तो उसका एक पाई आर स्क्वायर, ठीक है। सो यहाँ पे कर्व सरफेस भी है और यहाँ पे फ्लैट सरफेस भी है, तो कर्व सरफेस एरिया और फ्लैट सरफेस, ठीक है, curve surface and flat surface together they add up to three pi r square, ठीक है।
डन। और इसका जो वॉल्यूम होगा वो ऑब्वियसली इसके वॉल्यूम से आधा ही होगा। इसका वॉल्यूम अगर four by three pi r cube है तो इसका होगा two by three pi r cube. अब यहाँ पे हेमिस्फीयर का एक वेरिएशन जो है वो है हेमिस्फेरिकल बोल, ठीक है। आप इस चीज़ को देखो, you might have, आपने देखा होगा, ऑब्वियसली देखा होगा, ये हेमिस्फीयर है, ये हेमिस्फेरिकल बोल है, ठीक है। You see nicely, this is how hemispherical bowl looks like, ठीक है। I am trying to, ये हेमिस्फेरिकल बोल मतलब जैसे जिसमें you can, जिसमें सूप डालेंगे, राइट। ये ये वो जगह है जहाँ पे हम लोग uh, अपना पीने के लिए, I mean soup soup पीने के लिए, ठीक है। सो uh, ये वाला हम लोग, uh, ये इसकी कैपेसिटी है, ठीक है। ये हेमिस्फेरिकल बोल की कैपेसिटी है। कैपेसिटी मतलब कितना उसके अंदर हम लिक्विड पोर कर सकते हैं। वेरेस अगर आप ध्यान से देखो, इसके पास भी बहुत सारे सरफेसेस हैं। इसके सरफेस को काउंट करो, इसके पास एक आउटर कर्व सरफेस एरिया है, एक आउटर कर्व सरफेस एरिया है, आउटर कर्व सरफेस एरिया है इसके पास, और एक अंदर का भी एक कर्व सरफेस एरिया है जहाँ पे ये लिक्विड डाला हुआ है, जिसको ये पूरा सूप टच कर रहा है, ये अंदर की कर्व सरफेस है, ठीक है। सो इसके पास एक इनर कर्व सरफेस एरिया भी है, तो बाहर भी है और एक अंदर भी है, बाहर का भी कर्व सरफेस है, अंदर का भी कर्व सरफेस है। और तीसरा इसके पास जो ऊपर का आप देखोगे, तीसरा जो है ये ऊपर का, ये ऊपर का देखोगे तो ये आपको एक रिंग शेप में, अगर इसको टॉप से देखोगे तो आपको इस तरीके का दिखेगा, है कि नहीं, इस तरीके का दिखेगा। बीच में ये खाली जगह है और ये ऊपर से ऐसा रिंग शेप है, ठीक है। सो इसीलिए मैं कहता हूँ कि ये जो देखा जाए तो यहाँ पे दो देखा जाए, ये हेमिस्फेरिकल बोल मतलब दो है, दो हेमिस्फीयर है यहाँ पे, एक छोटा हेमिस्फीयर अंदर वाला और एक बड़ा हेमिस्फीयर। तो इसके पास दो रेडियस होते हैं, एक छोटा और एक बड़ा रेडियस, ठीक है। सो ये अंदर वाला जो रेडियस है, अंदर वाला जो हेमिस्फीयर है, उसका रेडियस मैं आर पकड़ता हूँ, छोटा आर, और बड़ा वाला बाहर वाला जो हेमिस्फीयर है उसको मैं कैपिटल आर पकड़ता हूँ, ठीक है। तो चलो अभी ना इसकी आ, सारे सरफेसेस को काउंट करते हैं। एक है बाहर का कर्व सरफेस एरिया, एक है अंदर का कर्व सरफेस एरिया, प्लस इसके पास ऊपर का एक रिंग भी है, ऊपर की रिंग भी है उसके पास, ठीक है, क्योंकि इसके पास थिकनेस है तो इसके पास रिंग भी होगी। तो क्या क्या है, चलो बाहर की जो आउटर कर्व सरफेस एरिया होगी, आउटर कर्व सरफेस एरिया हो जाएगी, it will given by two pi r square, ठीक है, कैपिटल आर यूज किया है। इनर कर्व सरफेस एरिया जो होगी वो होगी two pi small r square, और ये जो हमारी ऊपर की एरिया होगी मतलब एरिया ऑफ रिंग, इसके पास तीसरा है एरिया ऑफ रिंग, ठीक है, और रिंग का जो एरिया होगा वो होगा Pi obviously capital R square, मतलब minus pi small R square, ठीक है। पूरा, पूरा सर्कल पाई आर स्क्वायर और फिर बीच में से अंदर का छोटा सर्कल, ये देखो ये छोटा रेडियस और ये बड़ा रेडियस, ठीक है। So area of ring is पूरा पाई आर स्क्वायर माइनस अंदर का pi r square, pi r square minus pi r square, pi common लिया। सो ये उसके पास डिफरेंट सरफेसेस है और इन सबको ऐड करोगे तो टोटल सरफेस आएगा हेमिस्फेरिकल बोल का, ठीक है। हेमिस्फेरिकल बोल को बाहर भी टच कर सकते हैं, अंदर भी टच कर सकते हैं और ऊपर की रिंग को भी टच कर सकते हैं। अच्छा, इसके पास वॉल्यूम भी तो है, इसका वॉल्यूम मतलब इसके अंदर जो लिक्विड डाला हुआ है इसकी कैपेसिटी, इसके वॉल्यूम भी दो होते हैं, एक कैपेसिटी वाला volume which is given by, uh, two by three pi R cube, ठीक है, और इसका एक आउटर वॉल्यूम भी होता है, uh, इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। एक आउटर वॉल्यूम भी होता है, आउटर वॉल्यूम, ठीक है। आउटर वॉल्यूम क्या होगा, it is going to be same two by three pi R cube, मतलब इसको जहाँ रखा है वो कितनी जगह लेगा, इसको रखने से कितनी जगह लेगा, ये पूरी जगह लेगा। So it's two by three pi R cube. और एक अंदर का भी कैपेसिटी, कितना अंदर कैपेसिटी है वो इस फॉर्मूला से आएगा, अंदर के रेडियस पे डिपेंड करेगा, बाहर का वॉल्यूम बड़े वाले रेडियस पे डिपेंड करेगा। लेकिन देखा जाए तो ये जो मटेरियल है आपको दिख रहा है जिससे ये बना हुआ है, तो वो तो volume of material, volume of material, ये जो, अ, हेमिस्फेरिकल बोल है, इसका जो, इसके पास जो मैटर है वो पूरे, पूरे, अ, अ, ये नहीं है, मतलब अंदर तो भरा हुआ नहीं है, ये तो नहीं आएगा। पूरे, अ, हेमिस्फीयर में अंदर का पार्ट खाली है। It's like you have taken a, आपने एक हेमिस्फीयर लिया है, उसमें से अंदर का हेमिस्फीयर कट आउट किया है, एंड अंदर का हेमिस्फीयर कट आउट किया है तो बाकी जो मटेरियल बचा उसका वॉल्यूम क्या है, तो इट्स वेरी सिंपल, आपने पूरा two by three pi R cube, ये पूरा हेमिस्फीयर हुआ, लेकिन इसमें से जो कट आउट किया वो माइनस करो, two by three pi R cube, ठीक है। So it's like outer volume minus inner volume, बाहर के वॉल्यूम में से अंदर का वॉल्यूम माइनस करोगे तो you will get the volume of material which is used to make this hemispherical bowl, ठीक है। So hemispherical bowl has three surfaces and it has got three volumes also, inner volume, outer volume and the volume of material, ठीक है। So mind this. So, uh, since introduction हो गया अच्छे से, अगर आप ये फॉर्मूलाज आप एक बार पॉज करके अच्छे से रिवाइज कर लो। नाउ वी विल स्टार्ट, ठीक है, we will start. Let's start with the first sum. It says a spherical ball of lead has been melted, ठीक है, एक स्फेरिकल बॉल है, uh, a spherical ball has been melted and recasted, ठीक है, एक बड़ा सा बॉल है उसको मेल्ट करके it is melted into identical smaller balls, इसको मेल्ट करके हमने छोटे छोटे बॉल्स बनाए हैं, ठीक है, अ, छोटे छोटे बॉल्स बनाए हैं, आइडेंटिकल, वो भी आइडेंटिकल बॉल्स बनाए हैं, ठीक है, आइडेंटिकल बॉल्स बनाए हैं हमने। अ, With radius equal to half the radius of original, इसका अगर रेडियस are है तो इन सब का जो रेडियस है वो आर बाई टू है, ठीक है, ये छोटे छोटे रेडियस है, ठीक है। सो if you read, अगर आपने क्वेश्चन बरोबर से पढ़ लिया ना तो आपका काम हो जाएगा। सो, क्या बोला है, बड़ा स्पीयर है उसको मेल्ट किया है, ठीक है, आइडेंटिकल स्मॉल बॉल्स बनाए with radius equal to half the radius of original one. How many such balls can be made, ऐसे कितने बॉल्स बनेंगे, ऐसे कितने बनेंगे, एन बॉल्स बनेंगे। तो यहाँ पे लॉजिक क्या है दोस्तों कि volume of, volume of bigger ball, ठीक है, volume of bigger spherical ball, ठीक है, is equals to volume of n smaller balls, ठीक है, एन स्मॉलर स्पीयर्स। तो एक बड़े स्पीयर को छोटे छोटे स्पीयर में हमने मेल्ट किया है, तो बड़े स्पीयर का जो वॉल्यूम होगा वो सारे छोटे छोटे स्पीयर्स का वॉल्यूम मिला के होगा। इसको ही तो मेल्ट करके छोटे छोटे बनाए, तो इन छोटे छोटे सबका वॉल्यूम मिला के इसका वॉल्यूम होगा। और यही चीज मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, यही है एक फैंटास्टिक स्टेटमेंट जो हमने प्रीवियस वीडियो में भी बात करी है। चलो, वॉल्यूम ऑफ बिगर बॉल का वॉल्यूम होगा four by three pi r cube, और यहाँ पे एन बॉल्स हैं तो एन इंटू और हर एक छोटे छोटे हर एक बॉल का वॉल्यूम मतलब four by three pi r by two, r by two का क्यूब, ये इनका रेडियस जो है वो आर बाई टू है, ठीक है। Four by three, four by three cancel, pi pi cancel, यहाँ पे आर क्यूब आया, इधर n into r cube upon eight आया, ठीक है। अब यहाँ पे एट चला गया, तो यहाँ से eight r cube is equal to n into r cube था, अपॉन आर क्यूब चला गया, r cube r cube cancel, तो दोस्तों यहाँ से एन की वैल्यू एट आई। सो ये हमारा सम खत्म हो गया। तो कितने बॉल्स बनेंगे, एट बॉल्स बनेंगे। तो ये चीज़ हमेशा याद रखना है आपको, वॉल्यूम इक्वल टू वॉल्यूम करना है। जब भी कोई, कोई भी चीज़ मेल्ट करके कोई और चीज़ बनाते हो तो दोनों चीज़ में वॉल्यूम सेम होता है, सरफेस एरिया एंड ऑल सब कुछ चेंज होता है, वॉल्यूम सेम होता है, ठीक है। तो वॉल्यूम को इक्वल किया। How many balls, again same, again same, how many balls, छोटे छोटे बॉल्स, ठीक है। How many balls each of radius one, मतलब एक छोटा रेडियस वन सेंटीमीटर पकड़ लो, can be made by melting a bigger ball, ठीक है, एक बड़े बॉल हुज डायमीटर, मतलब उसका डायमीटर एट है, मतलब रेडियस फोर है ना, तो बस वही हो गया। सो वॉल्यूम ऑफ सेम चीज दोस्तों जो अभी अभी पढ़ा, वॉल्यूम ऑफ बिगर बॉल, ठीक है, is equal to volume of n small balls, ठीक है। बिगर बॉल का जो वॉल्यूम होगा वो होगा फोर बाई थ्री पाई और आर क्यूब मतलब फोर का क्यूब, ठीक है, फोर का क्यूब इज इक्वल टू यहाँ पे एन बॉल्स है ना, तो एन इंटू एक बॉल का वॉल्यूम कितना होगा, four by three pi one cube, ठीक है। Four by three pi, four by three pi cancel, यहाँ पे सिक्सटी फोर आएगा, एन इंटू वन का क्यूब वन होता है, तो एन आ गया दोस्तों सिक्सटी फोर, तो सिक्सटी फोर बॉल्स बनेंगे।
Next, the volume of one sphere, एक स्पीयर है, is 27 times that of another sphere, ठीक है। दो वॉल्यूम, दो स्पीयर्स हैं, पहले वाले स्पीयर का जो वॉल्यूम है वो 27 टाइम्स है सेकंड स्पीयर के वॉल्यूम, ठीक है। Compare the ratio of their radii, उनके रेडियस का, उनके रेडियस का रेशियो फाइंड करना है, ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं। यहाँ पे वॉल्यूम दिया है, वॉल्यूम की फॉर्मूला लिखो, ठीक है, four by three pi R cube बड़ा R is equal to twenty seven into, uh, four by three pi small R cube लिखता हूँ। फोर बाई थ्री पाई और four by three pi cancel, यहाँ पे आर क्यूब है और वहाँ से ये छोटा आर क्यूब नीचे आ गया और इज इक्वल टू यहाँ पे ट्वेंटी सेवन अपॉन वन लिख दिया और यहाँ पे R upon R the whole cube, इन दोनों का क्यूब है तो the whole cube is equals to three upon one the whole cube लिख सकते थे। मतलब रेडियस का जो रेशो आया है वो थ्री इज टू वन आया है, ठीक है। So what is the ratio of the radii? It is three is to one. And what is the radii, what is the ratio of their surface area? Surface area का भी रेशो पूछा है, ठीक है। सो दोस्तों ये चीज दी गई थी, इसको यूज करके हमने आंसर निकाला। अब सरफेस एरिया का रेशो पूछा है तो surface area of bigger cone upon surface area of smaller cone, it is a surface area का फॉर्मूला होता है four pi R square upon four pi small R square. Four pi four pi cancel हो जाता है, सरफेस एरिया आएगा आर अपॉन are का द होल स्क्वायर, ठीक है, R upon R the whole square. ऊपर वाले को भी स्क्वायर है, नीचे वाले को भी स्क्वायर है, तो होल स्क्वायर लिख सकते हैं। और radius three is to one है तो S one upon S two यहाँ पे थ्री अपॉन वन का स्क्वायर करेंगे तो S one upon S two दोस्तों नाइन अपॉन वन आया। बहुत कुछ सीखने लायक है यहाँ पे। वॉल्यूम रेडियस का क्यूब होता है, वॉल्यूम में रेडियस का क्यूब आता है और सरफेस एरिया में रेडियस का स्क्वायर आता है। इसलिए तो रेडियस का ratio three is to one है तो वॉल्यूम का रेशो ट्वेंटी सेवन है, थ्री का क्यूब, और सरफेस एरिया का ratio nine is to one है क्योंकि थ्री का स्क्वायर, ठीक है, very easy. Now the internal and the external diameters of a hollow hemispherical vessel, ठीक है, हेमिस्फेरिकल बॉल आया, हेमिस्फेरिकल वेसल आया, hollow hemispherical are 21 and 28। Internal external diameters बोला है, ठीक है। अंदर का डायमीटर कितना है 21 सेंटीमीटर, तो रेडियस हुआ, अ, 10.5 सेंटीमीटर। आउटर, अ, डायमीटर है 28 सेंटीमीटर, मतलब आउटर रेडियस हुआ 14 सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ से ये हमने चीजें निकाल ली। Find internal curve surface area, अंदर की कर्व सरफेस एरिया, अंदर की। तो internal curve surface area, the first part, internal curve surface area, it is given by 2 pi R square, ठीक है, अंदर का, अंदर का। So it is 2 into twenty two by seven into R square, मतलब 10.5 इंटू 10.5, एंड आप कैलकुलेट कर लो, आंसर निकाल लें। एक्सटर्नल कर्व सरफेस एरिया, तो ये तो सेम रहेगा, एक्सटर्नल या आउटर कर्व सरफेस एरिया वो भी 2 पाई कैपिटल आर स्क्वायर होगा, 2 into twenty two by seven into fourteen into fourteen.
सही है। टोटल सरफेस एरिया बोल रहा है, very good. Total surface area, total surface area में जो हमारा हेमिस्फेरिकल वेसल होता है, हेमिस्फेरिकल वेसल इस तरह से होता है, इसके पास तीन सरफेसेस होते हैं, एक ये आउटर, एक ये इनर और एक ये रिंग भी होती है, ठीक है। तो तीन होते हैं। तो यहाँ पे भी हम वही करेंगे, तो इनर वाली जो आंसर आया वही लिखेंगे, ये तो हमें पता ही है, plus outer curve surface area भी यहीं से जो आंसर आया था वही लिखेंगे, और इसके साथ साथ हम रिंग की एरिया मतलब pi r square minus r square भी निकालेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम ये भी करेंगे। तो इसको कैसे करेंगे, ट्वेंटी टू बाई सेवन और रेडियस कैपिटल आर जो है वो फोर्टीन है, फोर्टीन का स्क्वायर माइनस, अ, टेन पॉइंट फाइव का स्क्वायर, ठीक है। अब आप करो चाहिए तो आप स्क्वायर रूट कैंसिल, अ, स्क्वायर्स निकालो, मैं तो इधर a plus b a minus b use करूंगा, fourteen plus ten point five, fourteen minus ten point five, और इसके बाद फिर कैंसिलेशन करके आंसर निकालो। तो you need to remember inner curve surface area, outer curve surface area and the area of ring, ठीक है। And now it says the volume of material. Now पूछा है वॉल्यूम ऑफ मटेरियल। थोड़ी देर पहले इंट्रोडक्शन में ही मैंने बता दिया था कि एक होता है इसको अंदर का वॉल्यूम, एक होता है उसको बाहर का वॉल्यूम, और एक होता है volume of material which is outer volume minus inner volume, बाहर का वॉल्यूम माइनस अंदर का वॉल्यूम, ठीक है। सो आप वॉल्यूम ऑफ मटेरियल निकाल सकते हो बहुत easily. Fourth part, fourth part कैसे करेंगे, volume of material is outer volume minus inner volume, which is a four by three pi r cube minus four by three pi r cube, ठीक है। And now you calculated, you will get the answer. आप चाहिए तो, हम्म, यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, अ, फोर बाई थ्री और मेरे ख्याल से इंडिविजुअल कैलकुलेट करके फिर माइनस कर लेना, काम हो जाएगा, ठीक है। इन काम ठीक है, फटाफट कर लेता हूँ। Four by three pi r cube minus four by three pi r cube, यहाँ से four by three pi common निकालेंगे, r cube minus r cube, values डाल लो। अब a cube minus b cube करने से अच्छा आप इधर का वॉल्यूम कैलकुलेट करो, वॉल्यूम कैलकुलेट करो और फिर माइनस करके आंसर लिख दो, ठीक है। तो, अ, कॉमन वॉमन लेना मत, डायरेक्टली आप चाहो तो, अ, कर लो काम, ठीक है। अ, रेडियस फोर्टीन है ना, हाँ, तो फिर, अ, फोर बाई थ्री वैसे ही रहने दो, कैलकुलेशन कर लो। चल, a solid sphere and a solid hemisphere, एक स्फीयर है और एक हेमिस्फीयर है, they have the same total surface area. अरे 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 अरे, एक सॉलिड स्फीयर है और एक हेमिस्फीयर है, दोनों की सरफेस एरिया सेम बोलिए, ठीक है। So surface area of same have the same total surface area. Okay, total surface area of sphere is equal to total surface area of hemisphere, ठीक है। लिखते हैं फॉर्मूला। स्फीयर की जो टोटल सरफेस एरिया होती है वो पूरी कर्व ही होती है, so it is, uh, uh, four pi r square.
ठीक है। और इसकी जो होती है, और पूछा क्या, find the ratio between their volumes, ठीक है। सो यहाँ पे, अ, ये रेडियस स्फीयर का होगा और यहाँ पे होता है थ्री पाई आर स्क्वायर, इसका आर मैं एच से डिनोट करता हूँ हेमिस्फीयर का। तो पाई पाई कैंसिल हो जाता है और मेरे पास आया, मेरे पास आया, दोनों का इक्वल बोला है ना, a solid sphere and a solid hemisphere have the same total surface area, ठीक है। तो यहाँ से मुझे रेडियस का, अ, स्फीयर के रेडियस का स्क्वायर अपॉन हेमिस्फीयर के रेडियस का जो स्क्वायर आया है वो थ्री बाय फोर आया हुआ, इनके स्क्वायर थ्री बाय फोर आए हुए हैं। तो अगर मैं, अ, रेडियस का निकाल लूँ रेशो तो it is, uh, root three upon two, ठीक है। मुझे रेशो निकालना है वॉल्यूम का, ठीक है, वॉल्यूम का रेशो निकालो, volume of sphere upon volume of hemisphere is equal to two, इसका वॉल्यूम ऑफ स्फीयर होता है four by three pi R cube, मतलब आर एस का क्यूब, और यहाँ पे आएगा four by three pi hemisphere का क्यूब, फोर बाई थ्री और पाई कैंसिल हो जाएगा, हेमिस्फीयर के रेडियस का क्यूब। तो यहाँ पे ऊपर वाले को भी क्यूब है, नीचे वाले को भी क्यूब है, तो radius of sphere upon radius of hemisphere the whole cube. और ये रेडियस का रेशो तो यहाँ से मिल चुका है root three by two the whole, uh, cube. तो आंसर आया three root three by eight. So that, that is the answer, ठीक है, रेशो निकालना था, ठीक है, बहुत सिंपल था। ये चीज़ दी गई थी, ठीक है, ये चीज़ वॉज गिवन टू मी, ये गिवन चीज़ से मैंने ये निकाल दी, बस फॉर्मूला सी सब्स्टिट्यूट करनी है, जो क्वेश्चन में दिया है वो करो, ठीक है, फॉर्मूला सब्स्टिट्यूट करके आंसर निकालो। Metallic spheres, metallic spheres of, uh, radii 6, 8 and 10 respectively are melted and recast into a single sphere. तीन स्पीयर्स को मेल्ट करके हमने एक बड़ा स्पीयर बनाया है, ठीक है। सो इससे जाहिर हो गया यार, अगर तीन स्पीयर को मेल्ट करके बड़ा स्पीयर बनाया है तो हम तो समझ गए यार तीनों का वॉल्यूम मिला के बड़े वाले का वॉल्यूम। सो we one, अ, तो we one छोट, अ, plus V two plus V three, ये तीन मिला के एक बड़ा वी बनेगा, ठीक है, बड़ा स्पीयर बनेगा। और we one बोला है, अ, we one मतलब पहले वाले का, अ, four by three pi R cube बोला है, अ, सिक्स क्यूब, ठीक है, पहले वाले का फोर बाई थ्री पाई, दूसरे वाला है eight cube plus four by three pi, तीसरा वाला है टेन क्यूब, ठीक है, और is equal to four by three pi, ठीक है, और इसका आर पता नहीं तो आर क्यूब ही रहने देता हूँ। आप फोर बाई थ्री और पाई कॉमन निकाल लो, ठीक है, और सिक्स का क्यूब आ जाएगा टू वन सिक्स, एट का क्यूब आ जाएगा फाइव वन टू और टेन का क्यूब आ जाएगा thousand, is equals to four by three pi R cube. Four by three pi, four by three pi cancel हो जाता है, तो यहाँ पे आ जाएगा seven hundred and one seven two eight, One seven two eight is equals to R cube और यहाँ से कैपिटल आर आ जाएगा ट्वेल्व सेंटीमीटर, जितना मुझे लग रहा है कि यहाँ पे ट्वेल्व ट्वेल्व ज़ा one forty four and then twelve ज़ा करेंगे तो शायद वन सेवन टू एट होता है, जितना मुझे याद है। Find the surface area of the solid sphere, ठीक है, सरफेस एरिया निकालना है। सरफेस एरिया का फॉर्मूला है four pi R square, four pi R square. तो फोर सेम रहेगा, पाई की जगह पे थ्री पॉइंट वन लेने को बोला है, टेक पाई थ्री पॉइंट वन, तो थ्री पॉइंट वन ले रहा हूँ, और आर का स्क्वायर मतलब ट्वेल्व का स्क्वायर मतलब वन फोर्टी फोर, और मल्टीप्लाई कर लो, इतना सेंटीमीटर स्क्वायर आपको आ गया, ठीक है। So well we are done with this, sphere का पार्ट भी हो गया। अब आपको ये चीज़ देना कि ये जनरली जो क्वेश्चंस बोर्ड में आते हैं ना, ये क्वेश्चंस वही आते हैं कि नंबर ऑफ कोन्स कितने बनेंगे, नंबर ऑफ स्पीयर्स कितने बनेंगे, तो ऐसे वाले टाइप पे ज़्यादा ध्यान दो। और ये मेल्ट करके बनाया, ये वही कंसेप्ट है, वॉल्यूम सेम होता है, इस चीज़ पे ध्यान दो। चलो, ऑल द वेरी बेस्ट।